हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के अंदर कुछ अपना रेडियोलॉजिकल टर्म्स को अपन डिफाइन करेंगे। सिंपली बोल सकते हैं आज अपन बात करें Radiology glossary की, मतलब इसके अंदर ऐसी कुछ टर्म्स है जो अपन जो डे टू डे लाइफ में एक रेडियोग्राफर या रेडियोलॉजिस्ट यूज करता है, तो उन्हीं टर्म्स को आज अपन एक्सप्लेन कर लेंगे। अगर ये बेसिक्स कुछ ये पंद्रह से बीस टर्म्स हैं, अगर ये इन चीज़ों के अपने को पता है ना कि ये टर्म्स अपन डेली यूज करते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें समझने में अपने को बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो चलिए गाइस, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए अभी अपनी स्लाइड को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे फर्स्ट पॉइंट या फिर बोल सकते हो फर्स्ट टर्म मैंने यहाँ लिया एंजियोग्राफी। एंजियोग्राफी आपने डे टू डे लाइफ में नाम तो सुना होगा, तो इसके अंदर होता क्या है ये देखिए, radiographic technique in which radio opaque contrast material is injected into blood vessels. मतलब ये एक रेडियोग्राफिक टेक्निक है जिसके अंदर कॉन्ट्रास्ट इंजेक्ट किया जाता है ब्लड वेसल्स के अंदर, and use to image arteries. और आर्टरीज की इमेजिंग लेते हैं आप, ब्रेन की होगी, heart, kidney, GI tract में गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक, ओटा, नेक की कैरोटिड होगी, या फिर बोल सकते हो सर्कल ऑफ विलिस वाला रीजन आप कवर कर देंगे इसके अंदर ब्रेन में, चेस्ट और एक्सेट्रा। मतलब सिंपली बोल सकते हो एंजियोग्राफी एक रेडियोग्राफिक प्रोसीजर है जिसके अंदर आप कॉन्ट्रास्ट देके आर्टरीज की स्टडी करते हैं डिफरेंट बॉडी पार्ट्स के। ठीक है गाइज, सबसे फर्स्ट पॉइंट तो अपना है एंजियोग्राफी। Then आ रहा है एंजियोप्लास्टी। पहले क्या था एंजियोग्राफी, उसके अंदर आप कॉन्ट्रास्ट देके स्टडी कर रहे थे, और इसके अंदर एंजियोप्लास्टी के अंदर भी एक रेडियोलॉजिकल प्रोसीजर है, मतलब ये रेडियोलॉजिक टेस्ट बोल सकते हो, एक एग्जामिनेशन है रेडियोलॉजी के ही अंदर है। तो इसके अंदर अपना रेडियोलॉजिस्ट क्या करता है, एक बलून को इंसर्ट करता है, और ये बलून किसके साथ अटैच होता है, कैथेटर के साथ। और ये कैथेटर कहाँ से जाएगा, अपनी स्किन के अंदर से, मतलब थोड़ा सा कट पंचर करेगा, जैसे बोल सकते हो बिल्कुल नीडल जितना या उतना करेगा पंचर, और वो फिर अपनी आर्टरीज वेन के थ्रू वो जाएगा जहाँ जिसको पहुँचाना है। और ये जो कैथेटर ना इस तरह थ्रेड किया जाएगा बॉडी के अंदर, और एक्सरे के अंदर मतलब इसके लाइव इमेज ली जाएगी डिपार्टमेंट के अंदर, और अपन देखेंगे कि वो कहाँ तक जा रहा है, और जहाँ से अपनी आर्टरी ब्लॉक है और वहाँ जाके उस बलून को इन्फ्लेट किया जाएगा, और उसको बलून को जैसे ही अपन इन्फ्लेट मीन्स फुला देंगे तो आर्टरी में जो ब्लॉकेज थी वो ब्लॉकेज खत्म हो जाएगी, और फिर अपना जो पूरा ब्लड फ्लो है वो कंटिन्यू चलता रहेगा। ये होता है एंजियोप्लास्टी। सिंपली बात करें तो एंजियोप्लास्टी के अंदर अपन बलूनिंग करते हैं आर्टरीज की, या फिर बोल सकते हो बलूनिंग मीन्स उसके अंदर इनको इन्फ्लेट कर देते हैं, कहीं भी ब्लॉकेज वगैरह खोलने के लिए इस प्रोसीजर को यूज़ करते हैं रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट के अंदर। Then कह रहा है कि आर्टीरियोग्राम, आर्टीरियोग्राम it means, ये देखिए पहले क्या था एंजियोप्लास्टी, एंजियोग्राफी, मतलब दोनों के अंदर आप आर्टरीज की बात करें थे, तो आर्टीरियोग्राम भी क्या है, एक एंजियोग्राम है एक आर्टरी का, मतलब एक आर्टरी की अपने को स्टडी ले रहे हैं या फिर बोल सकते हो इमेजिंग ले रहे हैं ना, उसको बोलते हैं अपन आर्टरियोग्राम।
सेम लाइक दैट अभी नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है अर्थरोग्राम। तो अर्थरोग्राम के अंदर ये चीज़ देखो, अर्थरोग्राम के अंदर आप जॉइंट्स की स्टडी करते हैं रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट के अंदर, और इस टाइम में क्या होगा, आप जॉइंट्स के अंदर डाइज को इंसर्ट करेंगे, मतलब कुछ भी कॉन्ट्रास्ट वगैरह इंसर्ट करेंगे, फिर उसकी इमेज लेंगे, तो उसको बोलते हैं अर्थरोग्राम। उसके बाद अपनी एक नेक्स्ट टर्म भी आपने देखने को मिलेगी, एस्पायर या एस्पिरेशन। सिंपली बोल सकते हो अपने को चेस्ट फ्लूइड एस्पायर करना है या फिर चेस्ट फ्लूइड एस्पिरेशन होना इस पेशेंट का, कुछ इस तरह नॉर्मली नॉर्मली आप सुनोगे तो इसका सिंपली ये मतलब है फ्लूइड को बॉडी से निकालना, कोई भी सेक्शन के थ्रू, कोई नीडल या सिरिंज के थ्रू बॉडी के अंदर से। आप देखोगे तो ये प्लूरल इफ्यूजन वाले पेशेंट्स हैं, उनके अंदर उनका जो फ्लूइड एस्पायर करते हैं आप, तो ये केस वहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। देन बेरियम, बेरियम ये तो बहुत कॉमन है रेडियोलॉजी वालों के लिए, आपने ये डिपार्टमेंट में जाते ही नाम सुना होगा, मान लें गैस्ट्रो वाला आपका डिपार्टमेंट है तो बेरियम तो सबसे पहले आपने वहाँ एक बोतल भी देखी होगी, एक छोटा जो वाइट वाइट टाइप का कंटेनर मिलेगा, दो सौ का पाँच सौ एम एल के अलग अलग देखने को मिलेंगे डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग, जिस तरह उनके रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग आप उनको परचेज करते हैं। तो ये बेरियम होता क्या, ये एक चौक की लिक्विड है, मतलब ये अपना चौक नहीं होता जैसे गाढ़ा गाढ़ा, ना तो ज़्यादा लिक्विड होगा ना सॉलिड होगा, ना ही ज़्यादा मतलब पतला होगा ना गाढ़ा होगा, सिंपली बोल सकते हो एक चोक टाइप का एक सब्सटेंस मिलेगा, चौकी लिक्विड। उसके बाद ये कह रहा है कि और ये क्या करता है, अपने जो डाइजेस्टिव ट्रैक है उसको ना आउटलाइन कर देता है, अगर आप पेशेंट को दे देंगे तो। तो आप ये गैस्ट्रो वाले केस के अंदर आप बेरियम का यूज करते हैं मेनली। हो सकता है ये ये पेशेंट को पिलाया भी जाएगा, कैन बी ड्रंक, ये पेशेंट को उस केस में पिलाया जाएगा जिस केस में अपने को स्टमक की ईसोफेगस की स्टडी करनी हो, स्टमक की स्टडी करनी हो, या फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, पेशेंट का जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसकी स्टडी करनी है, तो उस केस में फिर अपने को बेरियम का यूज किया जाएगा। देन कह रहा है कि इट इज़ आइनर्ट, और ये एक आइनर्ट है, मतलब ये रिएक्टिव नहीं है और ये बॉडी के अंदर अब्जॉर्ब नहीं होगा। जैसे ये बॉडी के अंदर अब्जॉर्ब नहीं होगा तो अपने को जो भी उनकी जो जिस जिस ऑर्गन में गया है वो, जैसे स्टमक में गया है, इसोफेगस को टच करके गया है, तो उनके जो आउटलाइंस है ना उनको इन्हेंस कर देगा, और उनमें कोई ब्लॉकेज वगैरह होगी या फिर कुछ भी दिक्कत होगी वो अपने को उसके अंदर प्रॉपर पता चल जाएगी इमेज के अंदर। देन अपना जो नेक्स्ट जो सुनने को मिलेगा वो है बायोप्सी। <coughs> बायोप्सी तो आपने जनरल टर्म ही देखा होगा। बायोप्सी मतलब देखते हैं यार इसका बायोप्सी होना है, सीटी सीटी स्कैन के अंदर इस जो पेशेंट के लिए बायोप्सी के लिए प्रोसीजर होना है इसका। तो सिंपली बायोप्सी ना एक removal and examination of piece of tissue taken for diagnostic purpose, मतलब पेशेंट की बॉडी से एक टिश्यू को लिया जाएगा, मैं बोल सकते छोटा सा उसके ना सैंपल लिया जाएगा, कुछ भी हो सकता है, कोई गांठ हो, ट्यूमर हो, कोई फ्लूइड वगैरह में कहीं चीज़, उसका मतलब कुछ एक टिश्यू लेना है अपने को, ठीक है गाइस। तो उसको बोलते हैं बायोप्सी। जो भी अपने प्रोसीजर के अंदर आप सीटी के अंदर करेंगे, F N A C fine needle आपने बायोप्सी देखी होगी, मतलब उसके अंदर कुछ नहीं होता, एक छोटा सा अपन उसकी टिश्यू का टुकड़ा लेते हैं कोई एग्जामिनेशन के लिए, मतलब कि आगे उसको स्टडी करने के लिए कि ये क्या चीज़ है, मे भी हो सकता है ये कैंसर हो, बिनाइन है, मैलिग्नेंट है, उस चीज़ का फिर आगे धीरे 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 अपन स्टडी करते हैं ना, कैंसर वगैरह का ये क्या कौन सी स्टेज है, तो उन केस में आप बायोप्सी की जाती है।
देन अपने डिपार्टमेंट में एक सबसे कॉमन टर्म देखने को मिलेगी कंप्यूटर टोमोग्राफी, जिसको आप सिटी या फिर सी ए टी भी बोलते हो, कैट स्कैन और सिटी स्कैन। तो इसके अंदर क्या करता है, एक आप कंप्यूटर का यूज़ करते हैं जिसके अंदर मल्टीपल एक्सरेज दिए जाते हैं पेशेंट को और फिर उनसे अपने को टू डी इमेज देखने को मिलेगी। मतलब बोल सिंपली बोल सकते हो बहुत सारी एक्सरेज को अपन मिला के टू डी इमेज बना रहे हैं और इन्हीं टू डी इमेज को फिर अपन रिकंस्ट्रक्ट रिकंस्ट्रक्शन करके थ्री डी में बना देंगे। जिस भी एंगल में अपने को देखना है, अपने जिस भी जो भी अपनी नीड है उसके अंदर चेक कर सकते हैं। और कंप्यूटर टोमोग्राफी का एक बेनिफिट है अपने कन्वेंशनल रेडियोग्राफी, मतलब सिंपल एक्सरे से बड़ा बेनिफिट इसके अंदर ये देखने को मिलेगा, इसके अंदर अपने को ना टिश्यूज भी देखने को मिलेंगे। देन कह रहे हैं कि स्कैन अपने को डायनेमिक है, मतलब आप मूविंग चीज़ों को भी स्टडी कर सकते हैं सीटी स्कैन के अंदर। डायनेमिक हो सकता है कोई ब्लड फ्लो या फिर कॉन्ट्रास्ट स्टडी कर रहे हैं तो ये एंजियोग्राफी वगैरह करेंगे, आप वेनोग्राम करेंगे तो उसमें क्या होगा, मूव हो रहा है ना, कॉन्ट्रास्ट अपने को लाइव दिखेगा, उसी लाइव की अपने को इमेज लेनी होगी। और ये जो कंप्यूटर टोमोग्राफी ये 1972 में इन्वेंट की गई थी गोडफ्रे हाउंसफील्ड के द्वारा। तो सिंपली अगर आपसे कोई पूछ ले कि गोडफ्रे हाउंसफील्ड कौन थे या फिर कंप्यूटर टोमोग्राफी के फादर कौन थे, तो आपको सिंपली बोल देना है Godfrey Hounsfield. Same like that X-ray का पूछ रहे तो आपको बोल देना है W C Roentgen, Wilhelm Conrad Roentgen, mainly आपसे ये पूछा जाएगा। एक्सरे का तो बेसिकली आप डिपार्टमेंट में जाओगे या फिर कोई भी सीनियर बंदा है ना, आपसे मेनली ये इस तरह क्वेश्चन पूछ ही लेता है। देन अपनी जो नेक्स्ट टर्म है वो है कॉन्ट्रास्ट मटेरियल। इसको कॉन्ट्रास्ट मटेरियल अपन मेनली बोलते हैं, कॉन्ट्रास्ट एजेंट्स नाम भी सुना होगा आपने। उसके साथ साथ इसके अंदर ना अलग अलग डेंसिटीज देखने को मिलेगी। और ये ये डेंसिटी, ये देखिए सिंपली ये लाइन ये कह रही है कि have different opacity from soft tissue radiography. जो रेडियोग्राफी के अंदर जो अपने सॉफ्ट टिश्यू जो प्रॉपर इमेजिंग है उसे ना उसकी ओपेसिटी अलग है, तो ये ओपेसिटी अलग है तो इसी कारण तो इन्हेंसमेंट आएगी और उसी इन्हेंसमेंट के थ्रू अपन फिर डायग्नोज कर पाएंगे तो पेशेंट को क्या दिक्कत है कॉन्ट्रास्ट दे के। देन ये कह रहा है कि कॉन्ट्रास्ट को अपन तीन मेथड से पेशेंट को दे सकते हैं, एक तो ओरली उसको पिला के, एक रेक्टली मतलब मतलब कि एनल के थ्रू उसको देंगे, और तीसरा इंटरवेनेंसली मतलब अपन आईवी भी पेशेंट को देंगे। और अगर एमआरआई की बात करें तो एमआरआई के अंदर अपन गैडोलिनियम नाम का एक कॉन्ट्रास्ट वही यूज करेंगे। और देन अगर बात करें एक इसके कुछ कॉन्ट्रास्ट के एडवर्स इफेक्ट या फिर साइड इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे। हो सकता है पेशेंट को शिवरिंग हो, उसको जैसे खट्टा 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 सा महसूस हो, उसको चक्कर भी आ सकते हैं, उल्टी वगैरह हो सकती है, बुखार भी हो सकती है, हेडेक वगैरह ना उस टाइम के लिए हो सकता है। तो सिंपली अगर आप पेशेंट को कॉन्ट्रास्ट दे रहे हैं तो उसको डेढ़ से दो घंटा आपने जो भी अपने अंडर रखना है, उसको सामने बिठा के रखना है कि अब तक उसका कॉन्ट्रास्ट का रिएक्शन किस टाइम हो जाए। देन ये कह रहे हैं कि ये जो अपने स्कैन की एक्यूरेसी उसको बढ़ाता है, जो भी अपने डायग्नोस्टिक जो भी चीज़ें हो रही है अपनी, क्या आपको फाइंड आउट करना है उसमें हेल्प करता है कॉन्ट्रास्ट। उसके बाद एक आ रही है एंजियोग्राफी। पहले अपन एंजियोग्राम पढ़ा था, एंजियोप्लास्टी थी, एंजियोग्राफी थी, अब आ रही है कोरोनरी एंजियोग्राफी। कोरोनरी एंजियोग्राफी के अंदर अपन स्टडी ऑफ ब्लड वेसल्स, मतलब ब्लड वेसल्स की तो अपन स्टडी कर रहे हैं, और ये जो कौन सी ब्लड वेसल्स है जो हार्ट मसल्स वाली, जो हार्ट की मसल्स को सप्लाई दे रही है, जिनको अपन कोरोनरी आर्टरीज बोलते हैं, उनकी एंजियोग्राफी को बोलते हैं कोरोनरी एंजियोग्राफी। इसके अंदर फ्लेक्सिबल कैथेटर्स का यूज़ किया जाता है और इसको मेनली कार्डियक कैथेटराइजेशन भी नाम दिया जाएगा अलग से। उसके साथ साथ आपने सुना होगा डॉपलर अल्ट्रासाउंड, तो ये एक ऐसा एप्लीकेशन है डायग्नोस्टिक अल्ट्रासाउंड, जो बेसिक अपना अल्ट्रासाउंड उसकी एक एप्लीकेशन है। इसके अंदर आप मूविंग ब्लड फ्लो या फिर बोल सकते हो मूविंग सेल्स है या फिर कोई मूविंग स्ट्रक्चर्स है, उसको उसको चेक करने के लिए उसकी डायरेक्शन क्या है, उसकी स्पीड क्या है, उस मोशन की, ब्लड फ्लो की सारी चीज़ें इस वन डॉपलर के अंदर चेक करते हैं। सिंपली बात करें तो इसके अंदर डिफरेंट फ्रिक्वेंसी पे काम करके और अपने को जो मूविंग स्ट्रक्चर्स है उनका पता लगा लिया जाएगा। उसके बाद आपको एक ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी देखने को मिलेगी। इसके अंदर आप अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज़ करते हैं। इसके अंदर अपने को डिफरेंट स्ट्रक्चर फंक्शन हार्ट के जो जो भी है उनके फंक्शनिंग वगैरह का अपने को पता चल जाता है कि नॉर्मल चल रहा है कि नहीं, उसकी रिदम वगैरह परफेक्ट है कि नहीं, अपन ईसीजी या फिर इकोकार्डियोग्राफी का यूज़ करके। उसके बाद एक नेक्स्ट टर्म आ रही है common term FTR, fallopian tube recanalization. Fallopian tube क्या होता है आपको पता होगा, फीमेल रिप्रोडक्टिव का एक पार्ट है। और रिकैनलाइजेशन मतलब इसके अंदर ये एक इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिक प्रोसीजर है और एक ऐसा प्रोसीजर है जिसके अंदर ना जो फैलोपियन ट्यूब्स ब्लॉक वगैरह हो जाएगी तो उसको फिर ओपन करने के लिए यूज़ किया जाता है। रिकैनलाइजेशन मतलब उसके अंदर फैलोपियन ट्यूब से यूटेरस तक जो भी उसका जो रास्ता है उसके अंदर कोई ब्लॉकेज वगैरह उसके अंदर कैनाल्स बना के प्रॉपर किया जाएगा ताकि अपन इनफर्टिल इनफर्टिलिटी को ट्रीट कर सके, क्योंकि फैलोपियन ब्लॉक है तो उस वहाँ से एग नहीं आएगा, एग नहीं आएगा तो फिर फर्टिलाइजेशन वगैरह नहीं होगी। तो it means that common cause of infertility, उसको अपन ट्रीट करने के लिए मेनली अगर पेशेंट को फैलोपियन ट्यूब में ब्लॉकेज वगैरह तो उस केस में ये चीज़ यूज़ किया जाएगा। तो ये मेनली टर्म अपने डिपार्टमेंट में यूज़ की जाती है। उसके बाद एक कॉमन प्रोसीजर बोल सकते हो, एक स्टडी भी है, हिस्टोसेल्पिनोग्राफी H S G. H S G बोलते ही आपको समझ आ गया होगा। तो इसके अंदर ना आप यूटेरस की और फैलोपियन ट्यूब की स्टडी करते हैं। कॉन्ट्रास्ट देने के बाद female uterus and female fallopian tube की स्टडी की जाए, मतलब ये फीमेल पेशेंट्स के लिए एक प्रोसीजर है। इस प्रोसीजर के अंदर आप चेक करेंगे कोई ब्लॉकेज वगैरह ना हो, या फिर हो सकता है एक्टोपिक प्रेगनेंसी वगैरह, उस केस के अंदर आप ये एचएसजी की जाएगी ताकि कॉन्ट्रास्ट देखिए पता चल सके कि हाँ भी जो जो फर्टिलाइजेशन जो फर्टिलाइज एग था वो कहाँ इम्बेड हुआ है, जाइगोट को बोल सकते हो सिंपली, वो कहाँ इम्बेड हुआ है। तो इस चीज़ को चेक करने के लिए आप एचएसजी का यूज किया जाएगा। देन हिस्टेरोसोनोग्राफी, सेल्फिनोग्राफी के अंदर आप एक्सरेज का यूज़ करेंगे, कॉन्ट्रास्ट देंगे, और एच एस ये हिस्ट्रो ये रहा क्या हिस्टेरोसोनोग्राफी, और ये अल्ट्रासाउंड वाले केस के अंदर आप क्या करेंगे, यूटेरस और फैलोपियन ट्यूब की अल्ट्रासाउंड करेंगे ट्रांसवेजाइनल प्रोब का यूज़ करके। देन ये कह रहा है कि आईवीपी इंट्रावीनस पाइलोग्राम, ये क्या होता है। सिंपली आप रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में जाओगे, मेनली हर एक डिपार्टमेंट में आईवीपी आपको देखने को मिलेगी, चाहे डिपार्टमेंट्स में हर एक हॉस्पिटल में मेनली केयूबी का जो भी प्रोसीजर है। तो इसके अंदर ये ना एक टाइम कोर्स है, मतलब इसके अंदर एक ये थोड़ा सा टाइम लेगा, हो सकता है अपना ये एक घंटा से लेकर चौबीस घंटे तक अपना प्रोसीजर चलता रहता है। इसके अंदर सात आठ अपने को इमेज लेनी होती है, क्या पेशेंट की कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग उसके अंदर आप कॉन्ट्रास्ट देंगे पेशेंट को, और किडनी यूरेटर ब्लैडर को स्टडी किया जाएगा आफ्टर गिविंग कॉन्ट्रास्ट आईवी या फिर बोल सकते हो इंट्रावेनसली।
आईवी के थ्रू आप पेशेंट को कॉन्ट्रास्ट दिया जाएगा स्टडी के अंदर, क्योंकि आप कॉन्ट्रास्ट देने के तीन तरीके पढ़ चुके थे पहले ही। पहला था आईवी, दूसरा था ओरली और थर्ड वन था रेक्टली। तो उसमें से आप एक मेथड यूज़ करेंगे जिसको आईवी या फिर वेंस के थ्रू कॉन्ट्रास्ट दिया जाएगा। Then MRA, magnetic resonance angiography. CTA के अंदर क्या था, कंप्यूटर टोमोग्राफी एंजियोग्राफी, और एमआरए के अंदर आप क्या करेंगे, एंजियोग्राफी का मेथड है जिसके अंदर जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी का यूज करते हैं टिश्यू की, मतलब एमआरआई मशीन के अंदर उसकी एंजियोग्राफी करेंगे तो उसको बोलते हैं अपन एमआरए, सिंपली बोल सकते हो अपनी लैंग्वेज के अंदर। और ये ये लाइन ये कह रही कि utilise magnetic property of tissue, मतलब हाइड्रोजन होंगे उसके अंदर, हाइड्रोजन के आयंस हैं, उनको फिर वो इमेजिंग करेगा, जो भी जो एमआरए का बेसिक प्रिंसिपल है ना उस पर ये चीज़ काम कर रही होगी। Then M R C P, M R C P के अंदर पैंक्रियाज और बाइल डक्ट की स्टडी करेंगे एमआरआई का यूज़ करके। एमआरसीपी मेनली देखने को मिलेगी अपने डिपार्टमेंट के अंदर। ये जो टर्म्स आप पढ़ रहे हैं ना, इनको सारों को एक्सप्लेन करेंगे धीरे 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 धीरे। एक बार आप सीटी वाला कवर करते हैं, उसके बाद ये सारी चीज़ें आप कवर कर लेंगे आराम से। Then mammography, mammography का यूज़ किया जाता है ब्रेस्ट की स्टडी करने के लिए बाई मीन्स ऑफ एक्सरेज। ठीक है गाइज, मतलब ये इमेजिंग एग्जामिनेशन है ब्रेस्ट का एक्सरेज के थ्रू, या फिर हो सकता है आप स्क्रीनिंग के लिए, या फिर भी कोई ब्रेस्ट का डिजीज़ है उसको डायग्नोस करने के लिए अपन फीमेल ब्रेस्ट की स्टडी की जाती है। तो ये उसकी मेमोग्राफी का अपनी यूनिट ही अलग होगी, मतलब उसकी मशीन भी अलग होगी, और उसके में फीमेल पेशेंट्स के लिए मेनली इसका अपन यूज़ करते हैं। मे भी कोई ट्यूमर वगैरह, नोड्यूल्स वगैरह वो ब्रेस्ट रीजन में, तो कोई पैल्पेशन वगैरह, तो ये सारी चीज़ चेक करने के लिए अपन मेमो का यूज़ करते हैं। देन आ रहा है माइलोग्राम, ये टर्म तो आपने सुनी होगी माइलोग्राम। तो माइलोग्राम है ये स्पाइनल कॉर्ड की एक्सरे, सिंपली बोल सकते हो एक्सरे और स्पाइनल कॉर्ड, और स्पाइनल कॉर्ड के एक्सरे उस टाइम ये ले जाएंगे जिस टाइम सब आर्केनोइड स्पेस के अंदर एक डाई इंजेक्ट की जाएगी, फिर बोल सकते हो एक radio opaque substance sub arachnoid space के अंदर डाला जाएगा और उसके बाद फिर अपने को स्पाइनल कॉर्ड के एक्सरेज लिए जाएंगे, तो उस प्रोसीजर को बोलते हैं माइलोग्राम। देन कह रहे हैं न्यूरो रेडियोलॉजी, मतलब study of nervous system through radiology, या फिर बोल सकते हो रेडियोलॉजिक प्रोसीजर। मतलब न्यूरो रेडियोलॉजी एक रेडियोलॉजी की ब्रांच है जिसके अंदर आप डायग्नोस्टिक इमेजिंग, मतलब इमेजिंग करते हैं डायग्नोसिस के लिए brain, spine, spinal cord, head, neck region और मशीन सीटी, एमआरआई, फ्लोरो का यूज़ करके ये चीज़ आप स्टडी करते हैं, तो उसको बोलते हैं न्यूरो रेडियोलॉजी। ये अपने आप में बहुत बड़ा एक चैप्टर है, तो इसको भी एक बार आराम से कवर कर लेंगे आप। उसके बाद नॉन इन्वेजिव, नॉन इन्वेजिव एक ऐसा मेथड है, सिंपली बोल सकते हो एक एक्सरे वगैरह ये नॉन इन्वेजिव है, मतलब नॉन इन्वेजिव के अंदर पेशेंट को कोई भी अपने को कट वगैरह नहीं लगाना पड़ेगा और सिंपली उसकी अपन इमेजिंग ले लेंगे। मतलब ये कह रहे हैं कि procedure not requiring insertion of device और इंस्ट्रूमेंट थ्रू स्किन और बॉडी और फेस फॉर डायग्नोस्टिक ट्रीटमेंट, मतलब बाहर से उसकी अपन स्टडी ले लेंगे, मतलब उसकी जो भी इंटरनल ऑर्गन्स की जो इमेज ले लेंगे बाहर से, मतलब एक्सरेज का यूज़ करके, तो वो क्या एक नॉन इन्वेजिव मेथड है। सीटी हो गया, एमआरआई, ये सारे नॉन इन्वेजिव मेथड्स है। उसके बाद न्यूक्लियर मेडिसिन, ये एक न्यूक्लियर मेडिसिन है, एक मेडिसिन की ब्रांच है जिसके अंदर या तो उस इलाज करने के लिए, ट्रीट करने के लिए, या फिर उसको डायग्नोज करने के लिए रेडियो एक्टिव जो एलिमेंट्स आप पेशेंट को दिए जाएंगे। और यहाँ जो अपन यूज़ करेंगे रेडियो एक्टिव ट्रेसर्स, मतलब ये ट्रेसर्स क्या करेंगे, फोटॉन्स इमिट करेंगे बॉडी के अंदर जाके और उनको फिर अपन गामा कैमराज के थ्रू कैप्चर कर लेंगे। जो भी उनकी जो रेडियो एक्टिव रेडियो ट्रेसर्स है वो डिके होंगे, जैसे उनकी डिके की एनर्जी के अकॉर्डिंग वो कैप्चरिंग होगी और उनके अकॉर्डिंग अपने को प्रॉपर इमेज मिल जाएगी। देन पेनक्रियाटोग्राफी, पेनक्रियाटोग्राफी के अंदर आप पेनक्रियाटिक डक्ट्स मतलब उसके पेनक्रियास की स्टडी करेंगे, उसके डक्ट वगैरह को आप चेक करेंगे एक डाई देने के बाद। और ये भी अपना एक रेडियोलॉजी का प्रोसीजर है। तो ये कुछ ऐसी कॉमन टर्म्स हैं जिनको अपना डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं और अपने को ध्यान भी नहीं रहता। इंटरव्यू में भी इस तरह की कई बार टर्म पूछ ली जाती है। देन परक्यूटेनियस, परक्यूटेनियस का सिंपली बोल सकते हो थ्रू द स्किन, मतलब स्किन के थ्रू कुछ भी पेशेंट को दे रहे हैं, उसके इंजेक्शन वगैरह लगा रहे हैं, तो वो है अपना परक्यूटेनियस इंजेक्शन, या फिर बोल सकते हो थ्रू द स्किन अपन उसको इंजेक्ट कर रहे हैं। देन पोजिट्रॉन इमिशन टोमोग्राफी, जिसको बोलते हैं पैच, पेट। तो पेट का सिंपली मतलब ये न्यूक्लियर मेडिसिन से रिलेटेड है और इसी के अंदर भी आप ना रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का यूज़ करेंगे, जो कि ये प्रोटॉन्स मतलब पॉजिट्रॉन्स को इमेज करेंगे और इन्हीं पॉजिट्रॉन्स को फिर आप गामा कैमरास के थ्रू डिटेक्ट करके जहाँ भी बॉडी में कैंसर ट्यूमर्स है उन सेल्स को आप डिटेक्ट कर लेंगे आसानी से। रेडियोग्राफी, अभी ये देखो Radiology Radiology और रेडियोग्राफी का भी एक कंसेप्ट है। तो सिंपली बोल सकते हैं रेडियोग्राफी ना रेडियो प्लस ग्राफी, मतलब आप रेडियो रेडिएशंस के थ्रू आप ग्राफ्स बना रहे हैं, मतलब आप फिल्म्स बना रहे हैं। Making of film record of internal structure of body by passing X-ray gamma forty electron specimen, ये क्या है सेंसिटाइज फिल्म्स, मतलब एक फिल्म्स का यूज़ करके एक कैसेट जो भी अपन यूज़ कर रहे हैं, आईपी इमेज जो भी है अपनी, ठीक है गाइस, तो उसका आप आईपी का यूज़ करके आप एक बॉडी इमेजिंग ले रहे हैं और उनको आप स्टोर करके रख रहे हैं, तो उनको बोल रहे हैं आप रेडियोग्राफी। देन अगर बात करें स्कैन, तो स्कैन क्या होता है, ये रेडियोलॉजी के अंदर एक ऐसी टर्म्स है जो अपने को डिस्क्राइब करती है, जो कि सीटी, एमआरआई और अल्ट्रासाउंड न्यूक्लियर मेडिसिन की स्टडी में को डिफाइन करती है। मतलब अपन स्कैन मतलब कोई भी चीज़ को अपन स्कैन कर रहे हैं या फिर देख रहे हैं कोई भी रीजन, अपन रेडियोलॉजी के अंदर किस तरह अपन देखते हैं। एक्सरे का भी एक सिंपल स्कैन बोल सकते हो, वन डी स्कैन है वो, और एम आर आई सी टी के अंदर टू डी थ्री डी, आजकल तो डॉपलर के अंदर तो फोर डी तक जा रही है अपनी, तो ये अलग अलग स्कैन अपने को देखने को मिलेंगे। देन अपना जो नेक्स्ट वो है यूरोग्राफी, मतलब radiography of any part of urinary tract. Urinary tracts के अंदर क्या क्या चीज़ अपन लेके चल रहे हैं, kidney, ureter, bladder, K U B का अपन एक्सरेज करें, इसके अंदर कोई भी स्टडी करें, R G U, M C U, सारा अपना यूरोग्राफी के अंदर ही आएगा। देन अपनी टर्म है वेनोग्राफी। वेनोग्राफी के अंदर ये क्या है, एंजियोग्राम ऑफ वेन्स। एंजियोग्राफी में अपन आर्टरीज की ले रहे थे और वेनोग्राफी के अंदर क्या हो, आर्टीरियोग्राफी के अंदर आर्टरीज और वेनोग्राफी के अंदर अपन वेन्स के एंजियोग्राम्स, मतलब उनको कॉन्ट्रास्ट देके वेन्स की अपन स्टडी कर रहे हैं। कोई वेरिकोज वगैरह कुछ भी पेशेंट को दिक्कत है कोई भी वेन्स में, तो उसमें फिर अपन डाई देंगे और उसके फिर अपन जो भी स्कैन किया जाएगा वेन्स का, उसको बोलते हैं अपन वेनोग्राफी। देन एक्सरे, ये सबसे कॉमन है। तो एक्सरे के फादर कौन थे, इसका पहले भी आप डिस्कस कर चुके हैं। और एक बार और, who is the father of X-ray, W C Roentgen, Wilhelm Conrad Roentgen, कौन से ईयर में, वो मेरे को आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, या फिर आप मेरे को डायरेक्ट Instagram पे बता सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। देन ये कह रहा है कि एक्सरेज, एक्सरेज एक प्रकार की रेडिएशन है जो कि इमेजिंग पर्पज़ के लिए यूज की जाती है, और इनके अंदर ना आप एनर्जीज का यूज़ किया जाता है, एनर्जी बीम्स, और जिनकी वेवलेंथ शॉर्ट होगी, मतलब वेवलेंथ शॉर्ट होगी तो उनकी पेनिट्रेटिंग इफेक्ट या फिर बोल सकते हो पेनिट्रेटिंग पावर है ना इन बीम्स की बहुत ज़्यादा होगी। तो ये ये क्या करती है, लगभग कॉमनली सब्सटेंस को पेनिट्रेट कर देगी, लेकिन हैवी मटेरियल जैसे लेड्स वगैरह को ये पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी। बाकी तो मेन जितने भी जो बेसिक सब्सटेंस है उन सारों को पेनिट्रेट कर देगी। इसके साथ साथ अपनी ह्यूमन बॉडी को भी ये पेनिट्रेट कर देती है। तो इसीलिए तो अपन एक्सरेज का यूज़ करते हैं इंटरनल बॉडी की इमेजिंग के लिए, और ये उनकी डेंसिटीज़ पे काम करती है। तो पांच डेंसिटीज़ अपने को बेसिकली देखने को मिलेगी, और ये डेंसिटीज़ कौन सी है इसकी वीडियो अपने चैनल पे पहले ही मिलेगी, तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना guys, okay thank you friends, have a nice day. आज की ये जो कुछ टर्म्स पढ़ी है ना, ये मेनली जो बेसिक्स अपने डिपार्टमेंट के अंदर यूज़ की जाती है, तो आप एक बार उनको ना रफ नोट्स बना लो, कुछ भी कर दो, और इन टर्म्स को ना एक बार थोड़ा सा डीप में स्टडी कर लो। बेसिक तो अपन कवर कर लिया, उनकी डेफिनेशंस तो अपन ये कई बार एग्जाम में भी पूछ लेती हैं, तो ये जो कॉमन टर्म्स है तो इनके आप रफ नोट्स बना लो, हो सकता है इसके स्क्रीनशॉट ले लो। तो आज की वीडियो में इतना, okay thank you friends, have a nice day.